तो हेलो दोस्तो मेरे नाम है समीर और आप देख रहे हैं न्यूगेजिट नगरी जैसे कि आप सब जानते हैं मैं आपको कुछ न कुछ हमेशा नया दिखाता हूँ तो नए के साथ साथ आज की वीडियो रहने वाली है ग्लास वालों के लिए रहने वाली है जो मेरे भाई ग् अपडेट हो जाओं वो पत्ते की तरफ जाना चाहते हैं तो आज का टॉबिक रहने वाला है पत्ते गा कई भाई ऐसे होते हैं जो फ्रेम से बाहर निकालते हैं उनका पत्ता गड़ जाता है आज कल आप देख रहे होंगे कोई भी ब्रैंट की लेलो कुछ टाइम बाद उस करती है तो निखिल जी से हम पता करेंगे कैं ए मशिन कितने की यहां पर भिलने वाली है अगर 240 के आरंउंड मिलती है तो उनकिल जाटे है हमारे उनका फिर हैने दोस्त बाहरा हुआ पर मिल घर तो साथ में एक बिट लगी होती है ठीक है एक बिट चार कैम्रे लाइट वरा कंप्लीट और हंड़र परसेंट ओडिजिनल मशीन जेड डबलू वाई जो काफी इस टाइम में डिमांडिंग में नंबर वन हीट मोडल पत्ते मशीन के अंदर और जो सारे ही काम करते है ग्रीन फ्लैक्स यालो फ्लैक्स जो मेरे भाई परिशान है और उसका एक ही सल्यूशन है एन 501 एन 580 ऑके यस से मैसर से सब कुछ इसके अंदर एक तो इसके अंदर दो कैम्रे निचे की तरफ लगे हुए दो कैम्रे यहां पर तो चार कैम्रे के साथ आती है चार कैम्रे एक बिट दोनों में लगी है सर इसके अंदर एक और मोडल आते एन 580 SC जैसे कि आपको अंदाजा देता हूं यह मशीना 2.40 के राओं और वो मशीना 2.10 के सब्सक्राइब है सर वो मोडल एन 580 SC जो निया कंपनी ने लांच किया है उसके अंदर LCD के अंदर भी फरक है और कुछ इसके कैम्रे क्वालिटी के अंदर भी फरक है कुछ हाइड्रोलिक में भी फरक है पहले पुरी डिटेल लो उसके बाद आप देखो कि क्या चीज ले औ और कहां से ले ओ जो मेरे फेवरेट मोडल है वो समीर जी के जो फेवरेट मोडल फाइटी बंद एन 501 जो लोग मेरे भाई तनी महांगी मशीन ले वो 10-15,000 पर नहीं देखे गे और जो मेरे बाई 10-15,000 पर नहीं देखे वो अच्छी मशीन लेनी कोशिश करे और जो सस्ती मेरे भाई थोड़ा रुके ले लेना लेकिन मशीन लेना जेट जेड़ डबलु वाई की फिर हमेशा याद रखोगे फिर उस मशीन को अप सेल करोगे फिर आप इस बैंड पर दुबारा होगे तो इस मशीन का वेट करिये प्लीज तो सर मुझे बताई ये प्राइस क्या र तो 240 के राउंड ये मिल रही है सर जो ये कर रहे है न लो मतलब कि जो भी कर रहा है मेरे भाई ठीक है सब जैसे कि मैं आपको बोल दू मैं आपको कहता हूं कि 250 की मिल जाएगी आपको पंदरा दिन में ओके 240 की मिल जाएगी एक महीने में अच्छा वो बुकिंग के उपर मै तो 240 में एक महीने में दे दी मैं 240 जब मेरे पास आज हैं तो क्या मैं 20-20 गंतियाम नी कर रहा है सर यही मैं मेरे भाई को समझाना चाहता हूं एक तो आपके शहर में जल्दी मशीन लग जाएगी एक नाम होता है प्लस में तीसरी चीज़ से अगर 10-20,000 रुपे देखोगे और एक देट महीने का देखो कि मेरे भाई इतने अप कमाल होगे इतनी मेरी गरंटी है अगर आपने 7-8 फ्लेक्स भी चेंज कर दिया महीने के अंदर 7-8 तो छोड़ो सर 15-20 तो होई जाएगा राम से अगर महीने में 10-15 फ्लेक्स भी चेंज कर दोगे तो इससे कहीं पच्छे से जार गया तीस जार के चक्कर में रहेंगे और आपके पडूसी ने मशीन लगा ली तो पडूसी आपको जिंदगी भर कहेगा कि मेरी मशीन देख कर ये मशीन ले आया आए अब पर बोस्त ने मेरे इसाफ इतने पैसे कमालेगा तो बहुस मेरा यही मानना है मेर भाई मेरा यही मानना है जो भी मेरे भाई लेना चाहते हैं तो आपको बुकिंग कर वाने तो उसकी लिए भी मौस्ट वैलका मैं भी बुकिंग करने को त्यारू दो चालिस में मैं भी देदूँ आएक से डेढ़ महीने का वेट करो उसमें कोई दिक्कत नहीं है लेकिन मेर तो गई तक आपने देखा मार्किट के अंदर जो भी लेटेस्ट चीज थी या जो भी लेटेस्ट मार्किट के अंदर होता है मैं आपको सबसे पहले दिखाने की कोशिश करता हूँ अगर लोय टेलिकों पे आते हैं तो यह नहीं किस्रफ कोई यही सबसे बढ़ी है अगर वेटिंग में मिल जाएगी जो मार्किट का है सर यह मेरे पास वी कोशिशन आय था कि यह कैसे है कि आप 260 के राउंड तो उनके बाद समझ में आती है क्योंकि मेरे बाई जो अलड़ी बुकिंग कर्वाते वो एक एक डेड़ महीना वेट करते वो हमारी मशीन आज आती आज गर के अंदर तो मेरे भाई अगर आपका इतना महेंगा बचेट है फिर भी आप वेटिंग के अंदर कर रहे हैं तो मैं इसके अंदर कुछ नहीं कहा सकता सर समीर जी आ बताईए तो काईश देखो जेतना लेट करोगे इतना ही दूर जाओगे अ हमारे पास कम सरा कम सर्फ मोडल जो हमारे पास वरायटी जैसे वही तूल्स वाली बात है किया पता मैं इसकी वरायटी बीद लाके छोड़ूँआ 300-400 मोडल के उपर अभी हमारे पास 50-60 मोडल की वराइटी है क्या पता अगर आपका ओर आता रहेगा तो क्या पता मैं 300-400 मोडल भी जल्दी कर दूँगा तो गाइस फिर आपने देखा मैंने आज आपको मशीन के साथ सेम कंपनी के आपको यहां पर पत कोरियर से मगाना चाहते हैं तो वो भी यहां से आपको मिल लेगी तो आज अगरता हूं यह वीडियो आपको भी बहुत पसंद आई होगी कोशिस करूं आपके लिए फिर दुबारा से नेक्स वीडियो से लाने के लिए आज के लिए इतना ही थैंक्यू थैंक्यू